हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के course code M forty nine M tech earthquake engineering के एंट्रेंस टेस्ट के रिजल्ट के बारे में बात करने वाले हैं। इसका भी एंट्रेंस टेस्ट का रिजल्ट आ गया है, लिस्ट ऑफ सिलेक्टेड कैंडिडेट। तो एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ आपको कब तक कंप्लीट करवानी है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, कट ऑफ क्या गई है, कौन कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं और वेटिंग लिस्ट में किन किन candidates का नाम है, ये सब हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करवाने के लिए आपके पास दो दिन है, बारह अक्टूबर और तेरह अक्टूबर। कोशिश कीजिएगा ट्वेल्व अक्टूबर को जाके ही एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करवा लीजिएगा अप टू वन पी एम, ठीक है। ऑफिस ऑफ the head आपको कहाँ जाना है, department of civil engineering. Admission के टाइम पे आपको अपने ओरिजिनल और फोटोकॉपी डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं आपको, अपना एडमिट कार्ड, रजिस्ट्रेशन फॉर्म और दो फोटो आपको लेके जानी है। एडमिट कार्ड और रजिस्ट्रेशन फॉर्म आप लॉगिन करके प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, आपको पता है आपकी आईडी से आपको निकालना है print out. Proof of passing qualify, आपको अपनी ओरिजिनल मार्कशीट लेके जानी है जिस बेसिस पर आपने फॉर्म फिल किया है। Proof of age based certificate, आपको क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट लेके जाना है। Proof of permanent address, voter I card, passport, driving licence, Aadhaar card, आप इसमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट लेकर जा सकते हैं। अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे पॉइंट नंबर फाइव से point number eight, Muslim OBC, Muslim ST, PWD, Kashmiri migrant category, Jammu Kashmir category, तो आपको एक कैटेगरी सर्टिफिकेट भी लेकर जाना है। अगर आप जनरल हैं तो उसके लिए आपको कोई कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं ले जाना, मुस्लिम है तो भी नहीं ले जाना, मुस्लिम वुमेन है तो भी नहीं ले जाना। कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है। ब्लड ग्रुप सर्टिफिकेट आपके पास होगा बहुत अच्छी बात है, नहीं होगा तो आप ब्लड ग्रुप सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा ब्लड टेस्ट करवा के। अगर गैप ईयर है तो आपको एक एफिडेविट जो है एक्स्ट्रा लगेगा, वो आपको बनाना पड़ेगा। एफिडेविट आप जो है गेट नंबर चार से बनवा लीजिएगा, आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और एक एफिडेविट सब बच्चों को बनवाना होता है, ठीक है। अगर आपके पास अभी मार्कशीट अवेलेबल नहीं है तो कोई परेशानी की बात नहीं है, आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए आपको सफिशिएंट टाइम दिया जाएगा। आप अपनी डॉक्यूमेंट, मार्कशीट जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है थर्टी नवंबर तक के अपनी मार्कशीट भी सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। जब आप सारे डॉक्यूमेंट्स के बारे में सारी चीज़ें हो जाएगी, उसके बाद जो है आपको डिपार्टमेंट से एक फ़ीस स्लिप दी जाएगी। उस फ़ीस स्लिप को आपको ध्यान रखना है कि आपको पहले बैंक में फ़ी डिपॉजिट करके आनी है गेट नंबर चार पे। जब आप फ़ी डिपॉजिट कर देंगे तो फ़ीस स्लिप जो होती है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है, ये आपको ध्यान रखना है। एक कॉपी जो है आप बैंक रख लेगा अपने पास, एक कॉपी डिपार्टमेंट को सबमिट करनी है। आप वापस डिपार्टमेंट आएंगे और वो कॉपी सबमिट करेंगे पहले, ठीक है। उसके बाद आपको एक कॉपी आपको अपने पास रखनी है, जब तक कि आप डिपार्टमेंट सबमिट नहीं कर दें उसके बिना घर नहीं जाना है, आपको ये ध्यान रखना है, जैसे कि यहाँ पर मेंशन है, ठीक है। चलिए देखते हैं कौन कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। M tech earthquake engineering general की कट ऑफ गई है thirty two point two five, मुस्लिम की गई है twenty six point seven five, Muslim OBC की गई है twenty four point five, Muslim women की गई है ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू फाइव और जम्मू कश्मीर की कट ऑफ गई है ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन फाइव। तो चलिए देखते हैं, कट ऑफ देख लिया हमने, अब देखते हैं कौन कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। सबसे पहले सिलेक्शन कैटेगरी जनरल, तो जनरल में आप देख सकते हैं टेन कैंडिडेट सेलेक्ट किए, मुस्लिम सिक्स कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए हैं, ठीक है।
Muslim OBC 2 candidates, Muslim women 2 candidates, Jammu Kashmir 2 candidates, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं वेटिंग लिस्ट में कौन-कौन से कैंडिडेट है। सबसे पहले वेटिंग लिस्ट में जनरल कैटेगरी, तो ये ध्यान रखना है आपको, अच्छे से चेक कर लेना है। वेटिंग लिस्ट वाले को अभी वेट करना पड़ेगा, जो नेक्स्ट लिस्ट आएगी उसमें वेटिंग लिस्ट से कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे। तो वेटिंग लिस्ट में 21 candidates हैं। मुस्लिम, अच्छे से आपको जो है लिस्ट चेक करना है कि आपका कहाँ लिस्ट में नाम है, एप्लीकेशन आईडी और रोल नंबर के थ्रू आपको अपना चेक करना है। Muslim OBC 4 candidates, Muslim women 2 candidates और जम्मू कश्मीर 4 candidates, ठीक है। तो ये था हमारा Jamia Millia Islamia का course code M forty nine M tech earthquake engineering का एंट्रेंस टेस्ट का रिजल्ट। Thank you.